Kanya Rashi वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, कल से अगले तीन दिन तक आप दो चीज अपने पास रखना, पूरी दुनिया आपकी कदमों में झुकेगी। जी हां दोस्तों, और कल से यह घटना किसी का बाप होने से रोक नहीं सकता है, चाहे कोई कितना भी जोर लगा ले, लेकिन यह घटना हर हाल में होकर रहेगा। कल से आने वाली अगली तीन दिनों का समय आपके लिए भगवान का दिया हो वरदान साबित होने वाला है। यह समय आप सभी के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण समय है। दोस्तों, बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। हम आज के ऐसे वीडियो में आपको विस्तार से बताने वाले हैं। सिर्फ दो चीज आपको अपने जेब में रखना है आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर। दोस्तों में यह दो चीज में इतनी शक्ति है, इस संसार की सारी खुशी आपकी झोली में डाल देगी। चाहे आपके जीवन में नौकरी, नया कारोबार में समस्या आ रही हो, बनते बनते कार्य बिगड़ जाते हो, दुश्मन की परेशानी हो, चाहे लोग आपके ऊपर तांत्रिक क्रिया करके आपके कार्य बनते बनते बिगाड़ देते हो, या फिर आप सभी को अपने जी जीवन में कभी भी असली खुशी महसूस नहीं होता है, हमेशा चेहरे पर उदासी क्यों ना छाया। दोस्तों, सारी समस्याओं का जड़ यह दो चीज ही है। बस इसे आपको अपने पास रखना है और यह सारी समस्याओं को आपके जीवन से जड़ से निकालकर फेंक देंगे और सकारात्मक ऊर्जा आपकी झोली में डाल देंगे। जिस ईश्वर के सकारात्मक ऊर्जा आपको प्राप्त होगा ही, उसके साथ साथ आपके जीवन में संतान सुख, अच्छी नौकरी, घर गाड़ी बंगला, सभी सपना सच होने वाली है। लेकिन इसके लिए आपको आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखना होगा, तभी आप सभी बातों को समझेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। आज हम एक ऐसा रहस्य आपके सामने लेकर आए हैं जिसे कुदरत का करिश्मा ही कह सकते हैं। आने वाले अगले बहत्तर घंटे आपकी जिंदगी में एक ऐसा मोड़ लेकर आएंगे जो आपको जीवन का सबसे बड़ा उपहार देगा। इसलिए अपने सभी कामों को कुछ समय के लिए विराम दीजिए और इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से अंत तक ध्यान से देखिए, क्योंकि जो बात मैं आज आपसे साझा करने जा रहा हूं वह आपको खुशी से भर देगी। भगवान कुबेर महाराज जो धन के देवता माने जाते हैं, उनका आशीर्वाद आप पर बरसने वाला है। आने वाले बहत्तर घंटों के भीतर आपका जीवन एक नई दिशा में बढ़ेगा और आपकी आंखों में खुशी के आंसू छलक आएंगे। यह चमत्कार किसी सपने जैसा लगेगा, लेकिन यह सच है।
आपके जीवन में जो यह अद्भुत घड़ी आने वाली है, वह आपके परिवार को हर्ष और उल्लास से भर देगी। जब महाराज आज का आशीर्वाद आप पर होगा तो निश्चित ही खुशियों की बरसात आपके घर में होगी। अब समय आ गया है कि आप अपने मन को स्थिर करें और ईश्वर के संकेतों पर ध्यान दें। भगवान कई बार हमारे पास अपने आशीर्वाद लेकर आते हैं, लेकिन हम अपने व्यस्त जीवन में उनके संकेतों को नहीं समझ पाते। जब जब हम ईश्वर को पुकारते हैं, तब तब भगवान हमारी सुनते हैं, लेकिन हमारी ही असावधानी के कारण हम उनके संकेतों को नजरअंदाज कर देते हैं। भगवान हमारी परेशानियों को देखते और सुनते हैं, बस हमें उनकी ओर ध्यान देने की आवश्यकता है। तो मित्रों, अब अपने जीवन में लापरवाही करने से बचिए। अपने कर्म और सोच को भगवान के प्रति समर्पित कीजिए, क्योंकि भगवान ही आपकी राह को संवार। इस विशेष घड़ी में आप अपने मन को शांत रखें, ईश्वर पर भरोसा रखें और भगवान कुबेर महाराज जी का सम्मान करते हुए नीचे कमेंट में जय माता दी और जय हो कुबेर महाराज लिखें। अब आप देखिए कि आपके जीवन में कैसे कैसे अद्भुत चमत्कार होने वाले हैं। अगले बासठ घंटों के भीतर एक दिव्य शक्ति का आशीर्वाद आपके जीवन को पूरी तरह से बदल सकता है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। पांच बड़े चमत्कार आपके जीवन में दस्तक देने वाले हैं। लेकिन अगर आप इन अवसरों को समझने में चूक गए तो यह सुनहरा मौका आपके हाथ से निकल सकता है। कहते हैं कि जब भगवान का करिश्मा शुरू होता है तो असंभव भी संभव होने लगता है और यही वक्त आपके लिए एक नई शुरुआत लेकर आ रहा है। धन के देवता भगवान कुबेर महाराज स्वयं आपके घर आकर आपको अनमोल उपहार देने वाले हैं। यह एक ऐसा मौका है जिसे खोना नहीं चाहिए। आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपको बताएंगे कि आने वाले बहत्तर घंटों में किन महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान देना है जो आपके जीवन में नए अवसर और नई संभावनाएं लेकर आ आएंगी। यह समय आपके स्वास्थ्य, वित्तीय निर्णय, रिश्तों में संवाद और नए अवसरों के लिहाज से अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगर इस समय आप कुछ छोटी-छोटी बातों को नजरअंदाज करते हैं तो यह आपके लिए बड़ी चुनौतियां खड़ी कर सकता है। इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरुआत से अंत तक जरूर देखिए ताकि आप कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी ना चूके। यह दिन आपके जीवन में एक नई दिशा लेकर आएगा जो आपके कुंडली के ग्रह, नक्षत्र और चंद्र राशि के प्रभाव के अनुरूप है। आपकी किस्मत के सितारे यह संकेत दे रहे हैं कि आज आपको प्यार और धन दोनों में सफलता मिल सकती है। मेहनत का फल इस समय आपको अवश्य मिलेगा और आपका समर्पण आपको एक बड़ी कामयाबी की ओर ले जाएगा।
यदि हाल ही में आपने अपने रिश्तों में किसी चुनौती का सामना किया है या करियर में वित्तीय समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो चिंता की कोई बात नहीं है। अब आपकी समस्याओं का समाधान आपके सामने होगा, क्योंकि एक महान शक्ति आपके जीवन में आ रही है। इस दिन आपके जीवन में ऐसा सकारात्मक बदलाव आएगा जो आपको नई ऊंचाइयों तक पहुंचा सकता है। आपकी कुंडली के सितारे कह रहे हैं कि आज का दिन वास्तव में अनोखा है, जो आपके जीवन में आनंद और समृद्धि लेकर आएगा। आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम विस्तार से जानेंगे कि कैसे आप अपने करियर में तरक्की करेंगे, जीवन में सफलता की ओर कदम बढ़ाएंगे और कौन से उपाय आपके भाग्य को प्रबल बनाएंगे। अगर आप अपने समय में से कुछ पल निकालकर इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखेंगे तो भगवान कुबेर महाराज जी के आशीर्वाद से आपका जीवन धन्य हो सकता है। अब वह समय आ चुका है जब आपके वित्तीय हालात सुधरने वाले हैं और जीवन में एक नई दिशा मिलने वाली है। इस समय में आपको कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन धैर्य और समझदारी के साथ आप इनसे निपट सकते। यह गुण आपके भीतर भरपूर मात्रा में है और इन्हीं गुणों के बल पर आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करेंगे। आने वाले अगले बहत्तर घंटों के भीतर आपके जीवन में ऐसे बदलाव होंगे जिन्हें देखकर आपके विरोधी हैरान रह जाएंगे। ईश्वर के दरबार में आपकी प्रार्थना स्वीकार हो चुकी है और अब ईश्वर आपके दुश्मनों का सामना खुद करेंगे। यह एक ऐसा मोड़ है जहां से आपके जीवन में सुख और शांति लौट आएगी। हो सक सकता है कि तंत्र विद्या और नकारात्मक ऊर्जा का असर आपके घर पर हो, जिससे आपको और आपके परिवार को मानसिक तनाव और असफलता का सामना करना पड़ता हो। मन में गलत विचार आते हैं, काम में ध्यान नहीं लगता और परिवार के हर सदस्य पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। लेकिन अब समय आ गया है कि इस नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त किया जाए। भगवान कुबेर महाराज जी के आशीर्वाद से आपके घर में सुख शांति लौटेगी और सभी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी। आपके शत्रु चाहे जितना भी प्रयास कर ले, आपके घर और परिवार को कोई हानि नहीं पहुंचा पाएंगे। आज से ही आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव आना शुरू हो जाएगा। आपकी समस्याएं दूर होंगी, आपके कार्यों में सफलता मिलेगी और आप अपने जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे। ईश्वर के आशीर्वाद से अब आपको अपने जीवन में उन्नति और खुशियों का अनुभव होने लगेगा। हम सभी की जिंदगी में कभी-कभी ऐसे पल आते हैं जब हमें लग है कि सब कुछ हमारे खिलाफ हो रहा है, चाहे वह नौकरी में समस्याएं हों, आर्थिक कठिनाइयां या फिर व्यक्तिगत जीवन में परेशानियां। ऐसे समय में हम किसी चमत्कारी उपाय की तलाश में होते हैं जो इन सभी कठिनाइयों से हमें राहत दिला सके। अब अगर मैं कहूं कि आपके पर्स में केवल एक छोटी सी चीज रखने से आपकी कई समस्याओं का हल मिल सकता है तो शायद आप यकीन नहीं करेंगे। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहा रहा हूं जो आपकी जिंदगी में सकारात्मक बदलाव ला सकता है।
सोचिए, प्राचीन काल में जब बड़े विद्वान राजा और महाराजा हुआ करते थे तो वे एक छोटी सी चीज अपने पास रखते थे। उनकी मान्यता थी कि इससे उन्हें ईश्वर की कृपा मिलती है। इस कृपा से उन्हें मान सम्मान, धन दौलत और हर प्रकार का सुख प्राप्त होता था। आज मैं आपको उसी वस्तु के बारे में बताने जा रहा हूं जिसका असर इतना गहरा है कि आपके जीवन में किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी। आपको हर प्रकार का सुख और संतोष मिलेगा, चाहे वह आर्थिक हो, प्रेम का हो, संतान सुख का हो या घर और नौकरी का। हमारे प्राचीन शास्त्रों और पुराणों में भी इस वस्तु का उल्लेख किया गया है। यह वस्तु आदिकाल से हमारी संस्कृति का हिस्सा रही है और अनंत काल तक रहेगी। हालांकि इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और इसे लेकर एक खास विश्वास है कि इसका जिक्र केवल अपने तक ही सीमित रह चाहिए। इसका प्रभाव तभी बना रहता है जब इसे अपने पास रखा जाए और इसके बारे में किसी और को ना बताया जाए। हमारा उद्देश्य लोगों का कल्याण करना है और धर्मशास्त्रों में निहित ज्ञान को झन-झन तक पहुंचाना है। भले ही हमारे खुद के जीवन में सुख हो या ना हो, पर हम चाहते हैं कि आप हर प्रकार के सुख से वंचित ना रहे। हम इस मोह माया की दुनिया में आपकी भलाई के लिए यहां हैं और इसलिए यह हमारा कर्तव्य बनता है कि हम आपको ऐसी हर चीज के बारे में बताएं जो आपके लिए लाभकारी हो सकती है। इस विशेष वस्तु को यदि कोई अपने पास रखता है तो उसके जीवन में कभी हार का सामना नहीं करना पड़ेगा। हर काम में वह सफल होगा, समाज में सम्मान प्राप्त करेगा और हर प्रतिस्पर्धा में आगे रहेगा। व्यवसाय में हो या नौकरी में उसे निरंतर उन्नति मिलेगी। कई लोग इस उपाय को आजमा चुके हैं और सफल हुए हैं। हम चाहते हैं कि आप भी इसका लाभ उठाएं। जिंदगी में जब सब कुछ हमारे खिलाफ लगने लगता है, चाहे वह नौकरी में समस्या हो, पैसों की तंगी हो या निजी जीवन की कठिनाइयां हो, हम किसी ऐसे चमत्कारी उपाय की तलाश में होते हैं जो हमें राहत दे सके। आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहा हूं जो आपके जीवन में सुख समृद्धि ला सकता है। इस उपाय का महत्व इतना है कि अगर इसे सही तरीके से अपनाया जाए तो आपके सभी कष्ट दूर हो सकते हैं। ध्यान रखें कि इस उपाय की जानकारी को अपने तक ही सीमित रखें। इस उपाय की शक्ति तभी बनी रहती है जब इसे गुप्त रखा जाए। अगर आपने किसी और को इसके बारे में बताया तो इसका असर आपके लिए नहीं रहेगा। अब इस उपाय के लाभ और इसके पीछे की मेहनत को समझने के लिए पहले इसे पूरा पढ़ें। वर्षों की खोजबीन के बाद इस उपाय को आप तक पहुंचाने का प्रयास किया गया है, इसलिए इसे ध्यान से पढ़ें और समझें। इस उपाय का प्रयोग करने के बाद यदि आप चाहे तो इसके लिए भगवान महादेव का आभार व्यक्त कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आइए अब जानते हैं कि इस उपाय को कैसे करना है। सबसे पहले अगर आपके पास कोई पुराना या खराब पर्स है तो उसे बदल लें, नया पर्स खरीदें और इसे अच्छे से व्यवस्थित रखें। इस उपाय को मंगलवार के दिन करना होता है, क्योंकि यह दिन भगवान हनुमान का होता है। हनुमान जी की कृपा से यह उपाय अधिक प्रभावशाली बनता है। मंगलवार की सुबह जल्दी उठकर स्नान करें, साफ कपड़े पहनें और घर में गंगा जल का छिड़काव करें। फिर अपने पूजा स्थल पर भगवान की पूजा करें और हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके बाद शाम के समय सूर्यास्त के बाद एक पान का पत्ता ले। यह पत्ता साफ और बिना कटा फटा होना चाहिए। अब हनुमान जी के मंदिर जाएं और उस पान के पत्ते पर अपनी मनोकामना लिखें, चाहे वह धन पत्ती हो, एल प्रेम हो, घर हो, नौकरी हो या जो भी आपके दिल की इच्छा हो। इसके बाद इस पत्ते को हनुमान जी के चरणों में 5 से 10 मिनट के लिए रखें और वहां हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके बाद पत्ते को उठाकर उस पर हनुमान जी के चरणों का सिंदूर लगा लें और इस पान के पत्ते को अपने पर्स में रख लें। यह उपाय आपकी सभी इच्छाओं को पूरा करने में सहायता करेगा। मंदिर में ही उस पान के पत्ते को अपने ने पर में रख लें और उसे वहीं रहने दें। इस उपाय से बालाजी महाराज की कृपा प्राप्त होगी, जो आपके सभी संकट दूर कर देंगे और आपकी हर मुराद पूरी होगी। यह उपाय कुछ ही दिनों में असर दिखाएगा, लेकिन ध्यान रखें कि इसे पूरी तरह जानने के बाद ही करें। अब जो जानकारी मैं देने जा रहा हूं उसे समझे बिना यह उपाय पूरा नहीं माना जाएगा, इसलिए इसे अंत तक पढ़े। जैसा कि आप जानते हैं, चाणक्य एक महान विद्वान, अर्थशास्त्री और राजनीतिज्ञ थे। उनकी नीतियां न केवल जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा देती हैं, बल्कि व्यक्ति को समझदार और सफल भी बनाती है। यहां हम आपको चाणक्य की कुछ महत्वपूर्ण नीतियों के बारे में बताएंगे जो आपके जीवन में सफलता ला सकती हैं। चाणक्य का मानना था कि हमें दूसरों की गलतियों से सीखना चाहिए। अक्सर हम खुद गलती करके ही सीखते हैं, लेकिन ऐसा करने से समय और ऊर्जा का नुकसान होता है। अगर हम अपने आसपास के लोगों की गलतियों से सबक ले तो हम उन्हीं गलतियों को दोहराने से बच सकते हैं। इससे हमारा समय और प्रयास दोनों ही बचते हैं और हम अपने जीवन को बेहतर तरीके से जी सकते हैं। जी हां, कुछ लोग जो आपसे ईर्ष्या करते हैं वे आपको एक बड़े षड्यंत्र में फंसाने की तैयारी कर रहे हैं। अगर समय रहते आपने इसे समझा नहीं तो आपकी प्रतिष्ठा पर बुरा असर पड़ सकता है और आपकी इज्जत मिट्टी में मिल सकती है। यह लोग आपकी इज्जत को पूरे समाज में धूमिल कर देंगे, जिससे आपकी मान प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचेगा।
हमारी यह भविष्यवाणी बिल्कुल सटीक है और इसका असर जल्द ही दिखाई देगा। आने वाले बहत्तर घंटे आपके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण हो सकते हैं और इस समय में आपके जीवन में खुशियों की सौगात आ सकती है, लेकिन इस समय में कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद आवश्यक है। इसीलिए आज की इस जानकारी को ध्यान से और अंत तक जरूर पढ़िए, क्योंकि इसमें हम आपको वह सारी महत्वपूर्ण बातें बताने वाले हैं जो आपको अगले बहत्तर घंटों के भीतर जाननी चाहिए, वरना आप इस अवसर से चूक सकते हैं और बाद में केवल पछताना पड़ेगा। यह कोई साधारण बात नहीं है, बल्कि यह एक बहुत बड़ी चेतावनी है जिसे मैं पूरी गंभीरता से आपके सामने रख रहा हूं। मैंने इस जानकारी को गहन शोध और अध्ययन के बाद जुटाया है और अब से आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। इस चर्चा के दौरान हम उन कारणों पर भी बात करेंगे जिनकी वजह से आपके जीवन में धन का आगमन नहीं हो रहा है। क्या आपके धन संपत्ति पर किसी ने नजर लगा दी है या कोई बुरा साया आपके जीवन में है? क्यों आप बार-बार परेशानियों का सामना करते हैं? क्यों आपके रिश्ते और प्रेम आपसे दूर हो जाते हैं? क्यों आपके घर में अशांति बनी रहती है? क्या आपके जीवन में कोई जादू टोना किया गया है या फिर यह आपकी खराब किस्मत का नतीजा है? हम इन सभी पहलुओं पर विस्तार से चर्चा करेंगे और आपको इस स्थिति को समझने में मदद करेंगे। इसलिए इस जानकारी को अंत तक जरूर पढ़िए और अगर आप अपनी माता से सच्चा प्रेम करते हैं तो इस लेख को जरूर साझा करें। माता भद्रकाली के सच्चे भक्त माता को याद करते हुए कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गे अवश्य लिखें और इस जानकारी को दूसरों तक भी पहुंचाएं। माता भद्रकाली की कृपा आप पर सब बनी रहे। मित्रों, जिनके साथ मां दुर्गा होती है उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो चलिए इस लेख में हम आपको यह भी बताएंगे कि आपके जीवन में धन की कमी क्यों हो रही है। क्या आपकी संपत्ति पर किसी की बुरी नजर है या आपके जीवन में कोई बुरा साया मंडरा रहा है? क्यों आपको बार बार संकटों का सामना करना पड़ता है और डर का अनुभव होता है? क्यों आपके हाथ में आया हुआ सब कुछ छिन जाता है, चाहे वह सच्चा प्यार हो या कुछ और? हम धीरे धीरे इन सभी सवालों के जवाब विस्तार से देंगे और इस स्थिति को समझने में आपकी मदद करेंगे। इसलिए इस जानकारी को पूरी तरह से पढ़ें और यदि यह आपके लिए उपयोगी हो तो इसे अपने प्रियजनों के साथ साझा करें। हमें इस जानकारी को जुटाने में बहुत मेहनत लगती है और हम आपसे सिर्फ इतना चाहते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे परिवार का हिस्सा बने। हमने देखा है कि इस राशि के कई जातक लंबे समय से अपने जीवन में समस्याओं से जूझ रहे हैं चाहे वह आर्थिक परेशानियां हो, परिवार में कलह हो या फिर लव लाइफ में असफलता, हर किसी को कोई ना कोई कष्ट झेलना पड़ रहा है। कुछ लोग लगातार सवाल करते रहते हैं कि इतनी मेहनत करने के बाद भी उन्हें सफलता क्यों नहीं मिल रही, उनके पास धन संपत्ति क्यों नहीं आ रही और उनका कामकाज ठप क्यों हो गया है। कई बार नए काम की शुरुआत करने पर भी उन्हें अच्छे परिणाम नहीं मिलते। नौकरी पेशा लोगों को भी बहुत सी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है और कम उम्र के युवा तो बेरोजगारी से खासे परेशान हैं। ऐसे में घर का माहौल भी खराब हो जाता है और परिवार में नकारात्मकता का माहौल बन जाता है। इन सब कारणों से लव लाइफ भी बहुत प्रभावित हो जाती है। अब सवाल यह है कि आखिर इतनी परेशानियों की वजह क्या है? क्यों ऐसा लगता है कि जीवन में सब कुछ रुक सा गया है? शायद आप भी इस तरह के सवालों से परेशान होंगे और अब तक आपको इनका सही उत्तर नहीं मिल पाया है। लेकिन आज हम आपके साथ इन समस्याओं के समाधान की चर्चा करेंगे जिससे आपका जीवन बेहतर और खुशहाल बन सकता है। सबसे पहले यह समझ लीजिए कि आपके ग्रहों की स्थिति फिलहाल आपके पक्ष में है। ग्रहों के कारण आपको कोई बड़ी परेशानी नहीं हो रही है। यह सुनकर आपको हैरानी हो सकती है, लेकिन असल में आपकी समस्याओं के पीछे ग्रहों का दोष नहीं है। तो फिर सवाल उठता है कि जब ग्रह सही है तो आपको परेशानी क्यों हो रही है? हमारे जीवन में आने वाली परेशानियों का कारण सिर्फ ग्रह दोष नहीं होता। कई बार समस्याएं हमारे अपने ही कार्यों का परिणाम होती हैं और कुछ बातें हमारे भाग्य और ईश्वर के निर्णय पर निर्भर करती हैं जो हमारे पिछले जन्मों के कर्मों पर आधारित होते हैं। कई गलतियां ऐसी होती हैं जो हम खुद करते हैं और जो हमारे जीवन में अच्छे समय को रोक देती है। लेकिन आपके लिए एक अच्छी खबर है, आने वाला समय आपके लिए बहुत ही चमत्कारी और खुशियों से भरा हुआ रहने वाला है। अगर आप इन बातों पर ध्यान देंगे तो आपकी जिंदगी में सकारात्मक बदलाव आ सकते हैं। अब हम उस गलती के बारे में बात करेंगे जिसे आप बार-बार दोहरा रहे हैं और जिसकी वजह से आपको लगातार मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। सबसे पहली गलती यह है कि आप अपने घर परिवार में एक नकारात्मक माहौल बनाकर रखते हैं। नकारात्मक ऊर्जा हमेशा नकारात्मक चीजों को ही आकर्षित करती है, इसलिए आप हमेशा परेशानियों में घिरे रहते हैं। यह नकारात्मक माहौल इसलिए बनता है क्योंकि आपके अंदर गुस्सा बहुत तेजी से आता है। जी हां, आपको क्रोध बहुत ज्यादा आता है और आप अपने गुस्से पर नियंत्रण नहीं कर पाते। इसके साथ ही आपके अंदर अहंकार की भावना भी पाई जाती है जो आपके लिए बेहद हानिकारक साबित होती है। है यह आपके जीवन में नकारात्मकता को और बढ़ा देती है। हम समझते हैं कि इस समय आपके जीवन में कठिन दौर चल रहा है। आप ज्यादातर समय अपने काम में व्यस्त रहते हैं और खुद के लिए समय निकाल नहीं पाते।
इससे धीरे धीरे आपके अंदर निराशा और खिन्नता का भाव बढ़ने लगता है, जो बाद में गुस्से का रूप ले लेता है और यही गुस्सा आप अपने प्रियजनों पर निकाल देते हैं, जो आपके रिश्तों को कमजोर कर देता है। इन सभी बा पर ध्यान देने से आप अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव ला सकते हैं और अपनी परेशानियों का समाधान पा सकते हैं। अगर आप एक खास चीज को पानी में मिलाकर पी लेते हैं तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि आपके जीवन में पैसों की कमी कभी नहीं होगी। यह चीज इतनी शक्तिशाली है कि इसका सेवन करने से आपके घर में धन और समृद्धि का आगमन होगा। शायद आज तक किसी ने आपको इसके बद में नहीं बताया होगा, लेकिन आज मैं आपके सामने इस रहस्य को उजागर कर रहा हूं। अगर आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देख लेते हैं तो आपकी किस्मत में एक बड़ा बदलाव आ सकता है। सच मानिए, जो इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा नहीं देखेगा वह बहुत बदकिस्मत होगा, क्योंकि यहां हम आपको एक अनमोल ज्ञान का खजाना देने जा रहे हैं जो आपके जीवन को एक नई दिशा दे सकता है। यह ऐसा ज्ञान है जिसके बारे में शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। मुझे पता है कि आप में से कई लोग अपने जीवन की समस्याओं से जूझ रहे हैं। आप दिन रात मेहनत कर रहे हैं, लेकिन फिर भी परेशानियों से छुटकारा नहीं पा पा रहे हैं। छोटे छोटे सपनों को आप अपने मन में दबा लेते हैं, लेकिन समस्याएं खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। लेकिन अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आज जो खास जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूं, उससे आपका जीवन स्वर्ग सा सुंदर हो जाएगा। यह कोई मजाक नहीं है, बल्कि सौ प्रतिशत सच है कि अब आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव आने वाला है। लेकिन इसका लाभ पाने के लिए आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखना होगा, तभी आप इस अनमोल ज्ञान का सही फायदा उठा पाएंगे। यदि आप इस जानकारी को ध्यान से समझते हैं तो आपके जीवन में सुख समृद्धि का दौर शुरू हो जाएगा। अब आपका जीवन पहले जैसा नहीं रहेगा। अब आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है। अब आपको हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी और आप जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे वहां आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। इसके लिए बस आपको एक खास चीज को पानी में मिलाकर पीना है, जिसके बारे में आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में विस्तार से बताया जाएगा। इस जानकारी के साथ माता लक्ष्मी और मां दुर्गा की कृपा से आपके जीवन में चमत्कारिक परिवर्तन होने वाला है। अब आपका राशिफल भी बदलने जा रहा है और यह आपके लिए कलयुग का सबसे शुभ समय साबित होगा। आपके जीवन में हो होने वाले इस चमत्कार से आसपास के लोग भी हैरान रह जाएंगे। चारों ओर आपका ही नाम होगा और लोग आपके बदलाव से प्रभावित होंगे। जिस चीज के लिए आप इतने समय से तरस रहे थे वह अब आपको मिलने वाली है। आपकी जिंदगी अब पहले से कहीं बेहतर होगी। अब आपको डर कर जीने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका भविष्य उज्जवल होने जा रहा है। अब आपके जीवन में सूरज की नई किरणें उगने वाली हैं और यह बदलाव आपके जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख देगा।
जिस चीज की आप सालों से उम्मीद कर रहे थे वह अब आपके जीवन में आने वाली है। अब ऐसा समय आ गया है जब पूरी दुनिया आपकी कामयाबी की मुरीद हो जाएगी। हां, आपके जीवन में एक ऐसा चमत्कार होने वाला है जो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। बहुत से लोग होते हैं जो आपकी तरक्की से जलते हैं और आपको नीचे गिराने के लिए तंत्र मंत्र जैसी चीजों का सहारा लेते हैं, लेकिन अब आपको इसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस समय माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बरस रही है और माता दुर्गा का आशीर्वाद भी आपके साथ है। ऐसे में कोई भी आपके खिलाफ कुछ नहीं कर पाएगा। अब आपके जीवन में कई बड़े और अविश्वसनीय चमत्कार होने वाले हैं। अब आपको जीवन का असली सुख मिलेगा। जितने कष्ट आपने झेले हैं अब उतनी ही खुशियों का अनुभव भी करेंगे। मैं आपको लिखकर दे सकता हूं कि अब आपके दुख के दिन खत्म होने वाले हैं और सुख के दिन शुरू होंगे। लेकिन इसका लाभ उठाने के लिए आपको अगले बहत्तर घंटे में एक खास चीज पानी में मिलाकर पीनी होगी। यह चीज इतनी महत्वपूर्ण है कि इसे शब्दों में बयान करना मुश्किल है। इस चीज के सेवन से धन की देवी लक्ष्मी आपके घर में समृद्धि की वर्षा करेंगी और आपका घर धन धान्य से भर जाएगा। अब सवाल यह है कि वह कौन सी चीज है जिसे आपको पानी में मिलाकर पीना है। आने वाले बहत्तर घंटे आपके लिए बेहद है और इस समय में अगर आप पानी में पांच बूंद मधुमक्खी का शहद मिलाकर पीते हैं तो आपके जीवन में एक नया मोड़ आएगा। जिस चीज के लिए आप लंबे समय में अगर आप पानी में पांच बूंद मधुमक्खी का शहद मिलाकर पीते हैं तो आपके जीवन में एक नया मोड़ आएगा। जिस चीज के लिए आप लंबे समय से तरस रहे थे वह अब आपको जल्द ही मिल जाएगी। आपका हर सपना धीरे धीरे साकार होने लगेगा और जो भी आप चाहेंगे वह आपको मिल जाएगा। आपकी सफलता इतनी बड़ी होगी कि आपको सौ किलो मिठाई बांट पड़ेगी। आपके रिश्तेदार और आसपास के लोग आपकी सफलता की खुशी में मिठाई खाने के लिए उमड़ पड़ेंगे। मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूं। शैलेंद्र पांडे की भविष्यवाणियां हमेशा सच साबित होती हैं और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगले बासठ घंटों के भीतर आपके जीवन में एक ऐसा बदलाव आएगा जो आपकी सोच से भी बड़ा होगा। अब आपके जीवन में एक नया अध्याय शुरू शुरू होने वाला है। आपकी किस्मत एक बार फिर से चमकने वाली है। आपके करियर में अब तेजी से उछाल आएगा और आपकी सफलता देखकर आपके विरोधी भी हैरान रह जाएंगे। जिस चीज के लिए आपने इतनी मेहनत की है वह अब आपको जल्द ही मिलने वाली है। बासठ घंटों के भीतर, आपके बहत्तर घंटों के भीतर आपके जीवन में एक अद्भुत चमत्कार होने जा रहा है। जी हां, यह कोई मामूली घटना नहीं है, बल्कि एक ऐसा चमत्कार है जो वर्षों में कभी-कभी ही घटित होता है। अब आपके जीवन में ऐसी घटनाएं होने वाली हैं जो आप आपकी किस्मत को एक झटके में बदल देंगी और आपके नसीब को चमका देंगी। यह चमत्कार इतना जबरदस्त है कि यह आपके दुश्मनों को भी हैरान कर देगा।
हमने आपकी राशि का गहन अध्ययन किया है और यह पाया है कि आपके जीवन में ऐसा शुभ संयोग बना है जो आपके जीवन को रातों रात बदलने की क्षमता रखता है। यह सब देवी देवताओं की कृपा से संभव हो रहा है और यह परिवर्तन आपके जीवन में जरूर होकर रहेगा। अब आपके घर में देवी लक्ष्मी का विशेष आशीर्वाद उतर चुका है और उनके साथ भगवान कुबेर आपकी आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए तैयार हैं। भगवान शिव की कृपा का हाथ अब आपके सिर पर है और न देव का आशीर्वाद भी आपके साथ है। यह सभी देवता मिलकर आपके जीवन में एक साथ चमत्कार करने वाले हैं। यह साधारण घटना नहीं है, बल्कि एक अद्भुत शुभ योग बना है जिसमें देवी देवताओं का, का आशीर्वाद आपके जीवन को न दिशा देने के लिए तैयार है। इस समय आपको दो गुप्त संकेत मिलने वाले हैं जो आपके जीवन में बड़ी खुशहाली लेकर आएंगे और आपको राजाओं की तरह जीवन जीने का अवसर देंगे। इसलिए यह बेहद जरूरी है कि आप इस समय को समझें और इसके महत्व को पहचानें। भगवान का यह आशीर्वाद बहुत ही विशेष है और इसे पूरी तरह से गोपनीय रखना चाहिए। यह बात किसी और तक नहीं पहुंच चाहिए, क्योंकि यह चमत्कार और इसके संकेत केवल आपके लिए हैं। अब आपके कर्मों का फल आपको मिलने वाला है और आने वाले बहत्तर घंटों के भीतर आपके जीवन में धन की वर्षा होने वाली है। देवी लक्ष्मी स्वयं आपके घर में कृपा बरसाने के लिए आई हैं और इसका असर आपके पूरे परिवार पर पड़ेगा। अगर आपने अपने जीवन में सही कर्म किए हैं और भगवान को प्रसन्न किया है तो अब वह समय आ गया है जब आपके लिए बड़े चमत्कार होंगे। इस समय का महत्व बहुत ज्यादा है क्योंकि ग्रहों की विशेष स्थिति ने आपके जीवन में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन का संकेत दिया है। हालांकि इसके साथ कुछ छोटी-मोटी परेशानियां भी आ सकती हैं, लेकिन अगर आप भगवान के संकेतों को समझते हैं और समय रहते इन चुनौतियों का सामना करते हैं तो यह सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी और फिर आपके जीवन में वह अद्भुत खुशखबरी आएगी जिसका आपको वर्षों से इंतजार था। तो यह समय है इस इस ज्योतिष कार्यक्रम को ध्यान से देखना का। इसे शुरू से अंत तक ध्यान से देखें और हर एक बात को समझें, क्योंकि इसमें छुपा है वह रहस्य जो आपकी किस्मत का ताला खोलने वाला है। आने वाले बहत्तर घंटों में आपकी जिंदगी में ऐसा चमत्कार होगा जिसे आप कभी नहीं भूल पाएंगे। अब वह समय आ गया है जब आपके सपने हकीकत बनने वाले हैं। आपका जीवन अब पहले जैसा नहीं रहेगा, बल्कि खुशियों से भर जाएगा। इस मौके को हाथ से जाने ना दें। भगवान अक्सर हमारे जीव जीवन में कुछ ऐसी परिस्थितियां जानबूझकर उत्पन्न करते हैं ताकि वे हमारी परीक्षा ले सकें।
जब हम इन परीक्षाओं में सफल हो जाते हैं तभी भगवान का प्रेम, उनका स्नेह और आशीर्वाद हमें प्राप्त होता है। लेकिन अगर हम ग्रहों की स्थिति को ठीक से नहीं समझ पाते और कुछ गलतियां कर बैठते हैं तो इसके परिणाम बहुत ही नकारात्मक हो सकते हैं। इसलिए हम आपसे निवेदन करते हैं कि इस ज्योतिष कार्यक्रम में जिन बातों का हम जिक्र करने वाले हैं उन्हें पूरी गंभीरता से समय निकालकर और ठंडे दिमाग से सुने और समझने का प्रयास करें। साथ ही माता रानी और मां काली के सभी सच्चे भक्तों से अनुरोध है कि वे इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक प्यार भरा लायक दें और कमेंट बॉक्स में जय मां काली जय माता रानी अवश्य लिखें। हमें यकीन है कि माता रानी और मां काली की कृपा से आपकी सभी परेशानियां जल्द ही खत्म हो जाएंगी और आने वाले बहत्तर घंटों में आपको दो बड़ी खुशखबरियां मिलेंगी। यह खुशखबरियां इतनी अद्भुत होंगी कि आपको विश्वास नहीं होगा और आपका हर सपना पूरा हो जाएगा जो आप लंबे समय से देख रहे थे। लेकिन आने वाले बहत्तर घंटे आपके जीवन में महत्वपूर्ण हैं। इन घंटों में आपके दुश्मनों की वजह से आपके सामने कई मुश्किलें आ सकती हैं और इनसे बच पाना बहुत कठिन हो सकता है। ऐसे में सतर्क रहना ही एकमात्र तरीका है जिससे आप इन समस्याओं से बच सकते हैं। जरा सी भी लापरवाही आपको लंबे समय की पीड़ा में डाल सकती है। आपके मन में यह सवाल उठ रहा होगा कि आखिर अगले बासठ घंटों में क्या खास होने वाला है, तो हम आपको विस्तार से बताएंगे कि इन घंटों में आपको किन महत्वपूर्ण कार्यों को अवश्य करना चाहिए और कौन से कार्य करने से बचना चाहिए। यदि आपने इन बातों का पालन नहीं किया तो आप बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। यदि आप सच में अपने जीवन में सुख और शांति चाहते हैं और परेशानियों से मुक्ति पाना चाहते हैं तो हम आपसे आग्रह करते हैं कि इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक जरूर देखें। हम जानते हैं कि पिछले कुछ समय से आपकी स्थिति बहुत कठिन रही है। एक के बाद एक परेशानियां आपके जीवन में आ रही हैं और आप उनसे निकलने में असमर्थ महसूस कर रहे हैं। हर समय आपको लगता है कि कोई नई समस्या सामने आ सकती है और इस कारण से आप बहुत तनाव में रहते हैं। अब आपके पास दो विकल्प हैं। पहला, आप यूं ही अपनी जिंदगी को चलने दें और परेशानियों में उलझे रहे, यह उम्मीद करते हुए कि कभी ना कभी भाग्य का सितारा चमकेगा और जीवन में सुख शांति आएगी। लेकिन यह कब होगा, इसका कोई निश्चित उत्तर नहीं है। यह भी संभव है कि आपका पूरा जीवन इन कष्टों को सहते सहते ही बीत जाए और वह शुभ घड़ी कभी ना आए। इसलिए सही समय पर सही कदम उठाना बहुत जरूर जरूरी है। आज का दिन आपके जीवन में एक महत्वपूर्ण मोड़ लाने वाला है, क्योंकि आपके जीवन में एक बड़ी खुशखबरी आने वाली है।
जी हां, आपने सही सुना। आज शाम से आपके जीवन में तीन ऐसी अद्भुत और सुखद घटनाएं घटने वाली हैं जो आपके जीवन को बदल कर रख देंगी। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए एक वरदान साबित होगा। अगर आप इसे शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखेंगे तो यह आपकी किस्मत को एक नई दिशा में ले जाएगा। आज का यह ज्योतिष कार्यक्रम आप सभी के लिए ब्रह्मा का आशीर्वाद है। इसे हल्के में ना ले और मजाक समझने की गलती बिल्कुल ना करें। भगवान का आशीर्वाद सबको नहीं मिलता, पर आज शाम 444 के बाद आपके जीवन में कुछ अद्भुत होने वाला है। मेरे द्वारा की गई भविष्यवाणी कभी गलत नहीं हुई है और अगर आप मुझ पर भरोसा करते हैं तो इसे अंत तक देखिए। यह आपकी पूरी जिंदगी बदलने की क्षमता रखता है। ज्योतिष कार्यक्रम शुरू करने से पहले जो भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं वह सबसे पहले इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक दें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में 3 बार जय माता दी लिखें। ऐसा करने से माता रानी का आशीर्वाद आप और आपके परिवार पर बना रहेगा। अगर आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपका जीवन बदल जाएगा। दरअसल आप अपने जीवन में 3 ऐसी गलतियां कर रहे हैं जिनके कारण देवी देवता आपसे नाराज। यही कारण है कि आपके जीवन में प्रगति रुक गई है, सफलता आपके हाथ नहीं लग रही और आप बार-बार असफल हो रहे हैं। लेकिन अगर आप इन गलतियों को सुधार लेते हैं तो आपकी किस्मत एकदम से चमक उठेगी। आपकी जिंदगी में इतना बड़ा बदलाव आएगा कि दुनिया आपका जलवा देखेगी। आपके भाग्य का सितारा छठे स्थान से सीधा सातवें स्थान पर पहुंच जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, परंतु इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक जरूर देखें क्योंकि यह आपके जीवन में बदलाव ला सकता है। यह भविष्यवाणी आपके लिए किसी ने भी पहले कभी नहीं की होगी और यही कारण है कि आप अब तक सही मार्गदर्शन से वंचित रहे हैं। अगर पहले किसी ने यह भविष्यवाणी की होती तो आज आप गरीबी में जीवन नहीं जी रहे होते। आज आप करोड़ों के मालिक होते। आपके पास वह हर चीज होती जिसके लिए आप वर्षों से मेहनत कर रहे हैं, लेकिन अभी तक आपको सही दिशा नहीं मिली है। इसी वजह से आप खाली हाथ रह गए हैं। लेकिन अब चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपका वक्त बदलने वाला है, आपका भाग्य आपके पक्ष में आने वाला है और आपकी किस्मत चमकने वाली है। प्रिय, आज के इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपके लिए एक ऐसा मार्गदर्शन लेकर आए हैं जो आपके जीवन को पूरी तरह बदल कर रख देगा। अगर आप इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई बातों को ध्यान से सुनते हैं और उनका पालन करते हैं तो आपका जीवन एक झटके में बदल सकता है और आप करोड़पति बनने की ओर बढ़ सकते हैं।
अब आपके पास वह सब कुछ होगा जिसके लिए आपने वर्षों से मेहनत की है। चाहे वह गाड़ी हो, बंगला हो, दौलत हो, रुपया पैसा हो, सभी चीजें आपके पास होंगी। यह आपके जीवन का सबसे बड़ा और अनोखा चमत्कार साबित हो सकता है। अब आपका जीवन पहले जैसा नहीं रहेगा, बल्कि पहले से हजार गुना तेज रफ्तार से आगे बढ़ेगा। लेकिन इसके लिए आपको आज से ही तीन गलती को छोड़ना होगा, तभी आप अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव देख पाएंगे। तो चलिए जानते हैं वह कौन सी तीन गलतियां हैं जिनके कारण आपके जीवन में कठिनाइयां और दरिद्रता बनी हुई है। इन गलतियों के बारे में जानने से पहले मैं आप सभी से एक विनम्र निवेदन करता हूं, अगर आपने अभी तक इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर जरूर लाइक कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही जो भी सच्चे भक्त मां दुर्गा के हैं वे कृपया नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गा, जय मां काली, जय मां भवानी अवश्य लिखें। मां दुर्गा की कृपा से आपके जीवन का हर दुख दर्द समाप्त हो जाएगा। आपको बता दें कि मां दुर्गा की विशेष कृपा से आपको एक अनमोल उपहार मिलने वाला है। जी हां, आपने सही सुना, एक चीज इतनी कीमती है कि यह आपके जीवन को पूरी तरह से बदल सकती है। यह आपके लिए हीरे मोती से भी अधिक कीमती साबित होगी। इस चीज के माध्यम से आप एक झटके में करोड़पति बन सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि इस चीज के बारे में किसी और को पता ना चले, इसे पूरी तरह गुप्त रखना होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि इस जानकारी का किसी और को कानों कान खबर ना हो। अब हम आपको बताते हैं कि वह तीन गलतियां कौन सी हैं जिन्हें आपको तुरंत छोड़ना चाहिए ताकि आपका जीवन एक नए आयाम की ओर बढ़ सके। अक्सर वही लोग धोखा देते हैं जिन पर आप पूरी तरह भरोसा करते हैं, इसलिए किसी भी व्यक्ति पर बिना सोच विचार किए भरोसा न करें ताकि आप भविष्य में किसी प्रकार की धोखाधड़ी से बच सके। जब आप देवी देवताओं से कोई आशीर्वाद या वरदान मांगते हैं तो आपके मन में यह संदेह नहीं होना चाहिए कि आपको वह वरदान मिलेगा या नहीं। यह आपके विश्वास की कमी को दर्शाता है और इससे देवी देवता नाराज हो सकते हैं। इसलिए जब भी कोई इच्छा व्यक्त करें तो उस पर पूरा विश्वास रखें। अपने मन में कभी यह ख्याल ना आने दें कि आपके द्वारा मांगी गई चीज आपको नहीं मिलेगी। हमेशा यह विश्वास रखें कि जो कुछ आप देवी मां से मांग रहे हैं वह आपको अवश्य मिलेगा। यही आत्मविश्वास आपको आगे बढ़ने में मदद करेगा। अगर आप इन गलतियों को सुधार लेते और इन सुझावों को अपनाते हैं तो आपकी किस्मत रातों रात बदल सकती है। आने वाले अगले 3 दिनों के अंदर आपकी ग्रह गोचर बहुत अच्छे हैं, इसलिए आप रात को सोने से पहले अपने हथेलियां को देखकर और मन में जो इच्छा है उसे मांग लेना।
सुबह होते ही आपका वह इच्छा अवश्य पूरी होगी। तो दोस्तों, उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो।